आदर्श एकेडमी एजुकेशन चैनल को सब्सक्राइब करें और जीके और करेंट सफेर इसके साथ साथ गवर्रमेंट जॉब से सम्बदित अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाले वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएं वेलकम तो आदर्श अकेडमी मैं आपको रेलवे एलपी के 28 के जो बीस अगस्त के कोशन फस्टिफ के आ रहे हैं मेरे पास आचुके मैं आपको देने वाद दे रहा हूँ उसको मैं इसके सलूसन दूँगा मैं रिजजनिंग और जीसके मैं अप्टेट बता दूँगा कि क किस किस तरह से आ रहे हैं देखते हैं फृण्स पैला कोशन के आया है कि यह से पफैला कोशन अ ध्था अरण ता 12 चलिव् से किसी सबाइब्स पेंगे रेंगे में जानते होगे नेशके निकालने का तरीकता है रेलेष्ट का तरीकाइब। कि गुड़े 100 कि यानि एक हजार परिच्छा के मार्क एक हजार का था कि मार्किंग एक हजार की थे आसान कोशन था फ्रेंड्स मैंत की कोशन ठीक ठाक आ रहे हैं लेकिन कभी कोई काथ कोशन टफ भी आ रहे हैं आपको अगर वीडियो पसंद आता लाइक शेयर और कमेंट जर सिद्յ तो सिद्व есть चाहर सेंटी मिटर है तो बताना हमें घन के वालूम संग के वालूम को अगर घंखें घन के वालूम से PG जटा आनेinis पर कितना वालूम आएगा मैंने मायनिस ठीका र 175 होende कोई family वालूम उसको रखेंगे, तीन से तीन और साथ से साथ कटेगा तो छांचट आजाएगा, तो कोछा मुझे कि घंक का वालूम संकु वालूम से कितना अधिक है, या घटाने पर बताना है, इसकी वैलू तो संकु घंका वालूम 343 है, संकु वालूम अगर हम घटा देंगे, तो मुझे 270 आजाएगा, कि मुझे उसका मान, पुछा घटाने पर कितना वालूम बचेगा, तो 270 बचेगा, नेस्ट कोशन देखते हैं हम, आर रहा हो जच का, आर वालूम को देखते हैं, संकु और गोले का मुझे का रेशियो बताना है, उसके वालूम का रेशियो, यदि गोले की तरिज्जा भी R हो, गोले की तरिज्जा और संकु की तरिज्जा दोनों बराबर है, उससे हम कोशन करेंगे, वालूम को देखते हैं, रेशियो मुझे बताना है, तो संकु का वालूम और गोले का टीन को कॉट्स पार्स अंग अंप सब्सक्राईब से नहीं ही काटतेंगे हम लिए तो और से रही आर चाइब होड़ी से उपार से लिए तो केंज आर क्योप्त आएगा उपर एच यह यूप यह नहीं होगी गाँ लिए हम स्कुल्म आर यह अंपर है वह उपार एच्छार आ बढ़ा देता हूं बढ़ा कि मैंने बताया था किसी बच्चे क्मेंट किया था कि जरूरी है टफ आना लेकिन देखिए टफ आगए आपके लिए किसी काम को कर रहा है 30 दिन में 20 चालिस दिन में कर रहा है तो और चमटा ए से डेड़ गुनी है तो बताना है कि कि A, B, C कितने दिनों में करेगा कोश्चन को असन दरीके से करते हैं कि A 30 दिन में कर रहा है B 40 दिन में तो दोनों को आजसे मिलेंगे 120 दिन हो जाएगा A की छमता चार आ जाएगी B की तीन आ जाएगी कोश्चन में का हुआ है कि C की छमता एक डेढ़ गुनी है, मतलब इतना है, डेढ़ गुनी का मतलब 3 by 2, 3 by 2 कर देंगे, तो C की efficiency, अगर हम A की efficiency यहां रखेंगे, A की efficiency 4 है, question के साथ से मने निकाल लिया है, C की efficiency आ जाएगी, अगर हम multiply करके काटेंगे, तो 6 आ जाएगा, ABC 3 की efficiency अगर हम add करेंगे, तो 13 आ जा रहा है, ABC 3 की efficiency 13 है, हमें बताना है कि ABC इसे कितने दिनों में कर सकते हैं, ABC कितने दिनों में कर सकते हैं, question में यह पूछा हुआ है, तो ABC अगर हम देखेंगे, तो total work हमारा 120 जो हमने पहले लाया है, 120, और ABC की efficiency totalize करेंगे, 13 आ जाएगी, भाग देंगे, तो 9 साही 3 मटे 13, इसका answer हो जाएगा, 9 साही 3 मटे 13, इसका answer, next question देखते हैं, next question आयू से आया है, महेश की आयू, दिनकर की आयू का अनुपाद 2 नुपाते 3 है, 5 वर्ष बाद यह अनुपात, 6 नुपात 10 हो जाता है, 10 वर्ष पूर आयू कितनी थी, दिनकर की, दिनकर की बता नहीं, यह 10 वर्ष पूर आयू कितनी थी, तो महेश ओ दिनकर की आप वर्तमान आयू का अनुपात हम देखते हैं, बाद में का रहा है, 7 अनुपाते 10 हो जा रहा है, 5 वर्ष बाद यह 7 अनुपाते 10 हो जा रहा है, question में कहा है, तो हम क्या करेंगे friends, बाद वा रहें, नीचे का difference, 7 और 10 का difference, 3, और उपर का difference, जो की बीच में ratio हमारा equal है नहीं, 3 से 10 equal नहीं है, तो मुझे बताना है कि दिन कर की आयू दिनकर की आवे में डायेट हम देखेंगे, सब का निकालेंगे नहीं, दिनकर की देख लेंगे 9 रेशी की वेलू, 9 मेंगर 5 का मल्टिप्लाइएंगे तो 45 आ जाएगा, 45 आ जाएगा, यह हमारा वर्तमान में है, कोशन में पूछा है कि 10 वर्स पहले उसकी आयू कितनी थी, त परतमान से 10 वर्स पीछे जाएंगे, तो 10 वर्स घटाएंगे, तो 45 में से 10 गया, 35 यह हो जाएगी उसकी 10 वर्स पूर दिनकर की आयू, आयू से कोशन हमेसा हर पेपर में शिफ्ट में आ रहे हैं, तो आप देखते रहे हैं इसको, नेक्ट कोशन इलगाडी से कोशन हमेसा जादे टफ नहीं आ रहे हैं इसमें, रिगाली की चाल दी हुई है, 100 वर्स दस मिट बात बने में बताना है कि कितनी दूरी जाएगी, आपको पता है, डिस्टेंस इसको, स्पीड इन्ट टाइम होता है, इसकी स्पीड दी हुई है, 100 वर्स टाइम दिया हो 10 मिनट, हमें बत पर बाचान था, नेक्स कोशन देखते हैं, नेक्स कोशन प्रॉफिट अन्ट लॉप से आ रहा है, किसी वास्तुक को 13 पर बेचा गया, यदि 49 रुपए और बढ़ा देते हैं, तो 22 पर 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 पाना है, तो उसे पाएगा, तो वो कितनी रुपए हो जाएंगे, यह बताना कोशन थोड़ा हुर्भ था, मैंने पने भासा में उसको लिखा हुआ है तो सीपी मांनते हैं अगर हम सीपी अगर सो मानते हैं, त opensiping का लॉण का लॉष हुआ है, तो तरह बहुंब लॉष हुआ तो कितने हें भीका, सटासी में बिगा यदि 49 रुपय का बढ़ा देता है तो 22 परसंगा प्रॉफिट होता है अगर सीपी हम सौ मानते हैं 22 परसंगा प्रॉफिट होगा तो कितने बिगेगा 122 में 122 में तो 87 प्रेच करके 122 में भी करा आया 35 35 में लेकिन कोशन क्रा रहे है कि उससे 89 रुपय पढ़ा है तो एक रेश्यों के वलियां से निकाल लेंगे हम 99,35 और में बताना है कि सीपी हमें बताना है कि 30 परसंग तो हम सीपी अगर निकालेंगे तो से मल्टिप्लाई कर देंगे तो CP आजाएगा हमारा एक रेस्टी की वल्य इतनी है तो 100 की वल्य बतानी है तो 100 की वल्य गर हम कैंसल करके CP निकाले एक सो चालीट आजाएगा लेकिन हमें कोशन में कहा है कि 30 पर्षन अगर वो प्रॉफिट पाए तो CP से प्रॉफिट तेखेंगे अपना तो एक सो चालीट का 30 पर्षन का प्रॉफिट का मतलब एक सो तीस बते सो कट करेंगे तो 182 हमारा एंसवर आ जाएगा हम इसमिंग सब जेखंगे का है कोषकर टिंडर से कोष्षन आा रहा है कलेंडर से कोष्षन है तो तो शौत कोष्षा just की और कि वर्षबाद रीपीट होगा तो 2020 हम जानते हैं ली पियर है तो लीपीर हमें भी पिटहियर होता हुए हमस्य ऐड़ा के बाद रीपीट होता है तो लीपीर से कौशन था ए इस से कोशन था सवी कोश्टन से बीकास्ट था स्थेटमेंट्स से कोशन आ रहे हैं 국 attended 2023 का मतलब से तीन दिया हुआ गचेए से कुछतन अर्वायद हम से कोशन फ्रेंक न इंडाने सब्सकिन इस लिए तो हमाथ ऊपपाने किसे बेलेगा इं JAM तो नियुकित से लिखेंग केुणक ना टकंटे यहां ऐला कर लूज़् इसक्रमण किसे लिखते हैं पैसे हैं इस एक न को अ कहा में जानी में ऐ बन से लिखेगा ए एंबब होगा हमारे पास के इसी निक ही एपटेश्ट से जी एसको कुछन में पूछ रहा है किसे भोजन के लिए इस्तुञार जाने वाल क्या होता है यह C L होता है अपको पता ही है असान कोश्चन था Phrage l is not पूछ रहा है मानवा सारी का प्येमान क्या होता है तो आपको पता है yah मैं इसकी कोश्चन बता पा रहा हूँ क्योंîne सारे चीछे इसके डेटियल बनाने में नवीडियो टाइम लग जाएगा क्यां क्या क्या आया है घेदु धारा का मात्रख पूछा था है आपको पता ही इंपार होगा पुछा था कि लप कफार्मूला क्या होता है तो यह इंट फो होता है आपको पता है पर याए ब्रइटेवल पढ़के जाहिए प्रेड़ से तीन से चार कोशन आ रहे हैं प्रियाई-डेवप जरूपड़के जाएए फीफा वॉल्कप से कोषण आया था फीफा अंडर्षोंसे कोषण आया था ग्राविटेशनल से कोषण अगर्फ़े लि charge है ऒफ़ता हैज्व प्र हूंं से यह एक कोषण आफ यह पि Juice आप्य네요 मतंदे करें एक कोश्चन था, एक कोश्चन था, पी. अच? ऐसके फिरन के कहां था, उसका केया था? ओपी।chsन रिपीट भी हो रहा है, हाँ धान दीजे, GS की कोश्चन रिपीट भी हो रहा है, में हद यह बीज लगोंगा कोश्चन हा हरा है, रेजनिंग के भी उससे ही है मैं सारे कोश्चन ठीक ठागी है लेवल चेंज नहीं कर रहा है लेवल पहले उसने पहले रेल्वे ने पहले ही आथा कि रहेंगे लेवल बढ़ाएंगे नहीं लेवल हर एक पैटर हरेक पेपर में सेम रहाएगा तो लगभग वही है थोड़ा सा तीवी का इन्वेंशन पूछ रहा है इन्वेंशन जरू है आप इन्वेंशन पढ़के जरू जाएगा आगे अभी दोतार पेपर है तो आप इन्वेंशन जरू पढ़के जाएगा इन्वेंशन पूछ रहा है टीवी का एक कोशन आया था अस्विन से अस्विन तीनसों व किजिएगा मेरे पास इतने कोशन थे मैंने अगर अगला स्रिप्ट का मेरे पास कोशन आता है तो मैं आपको जरूब वीडियो बनाकर इसको बताऊंगा कि कौन से कोशन आ रहे हैं किस टाइप के आ रहे हैं थैंक यू फ्रेंड्स आप चैनल को सब्सक्राइब जरूब कर लि एज एगा